आएये देखते हैं इन्वेस्टर को किसमें ज्याधा कमाने को मिला ये शेर में या 15.50 इंडेक्स में 1.1.2014 को शेर प्राइस थी और इंडेक्स था 6 साल बाद शेर प्राइस थी और इंडेक्स था लोगडाउन में जब lowest point पे market थी तब 23 मार्थ 2020 को share price थी और index था और current price है और index है अगर हमें nifty के मुकाबले बहुत ज्यादा कमाई करनी है तो हमारे stock में चार बाते होनी चाहिए एक लंबी एउदी में share price बढ़ती रहनी चाहिए दो जब market में बड़ी गिरावट आती है तो हमारा stock ज्यादा नहीं गिरना चाहिए nifty के मुकाबले तीन जैसे ही market recover होती है हमारा stock तेजी से recover भी करना चाहिए nifty के मुकाबले चार हमारा share अपने sector का top share होना चाहिए इस वीडियो में हम देखेंगे के हमारा share nifty से better है या नहीं यानि की पहले तीन points इस वीडियो में देखे जाएंगे अगर आपको sector का top share चुनना है तो उस वीडियो की link description में दी गई है 112014 को 1 लाग रुपए इस शेर में invest किये चे साल बाद 1 जानुवरी 2020 को इस शेर में invest किये हुँ 1 लाग रुपए हो गए मार्च में इस investment की value हो गई और current share investment की value है 112014 के दिन 1 लाग रुपए nifty 50 shares में invest किये 6 साल बाद 1-1-2020 के दिन Nifty 50 में इन्वेस्ट किये हुए 1 लाग रुपे हो गए मार्च 2020 में इस इन्वेस्टमन की वेल्यू हो गई और करण Nifty 50 इन्वेस्टमन की वेल्यू है Nifty में एप्रिसेशन ज़्यादा हुआ है इसलिए 1 पॉइंट Nifty ने जीत लिया है 2 पॉइंट Nifty ने जीता 3 पॉइंट Share ने जीता आधी मैच में किसने ज़्यादा रंग बनाए ये इंपोर्टन है लेकिन मैच कम्प्लेट होने पर स्क्या स्कोर बोड है ये सबसे ज़्यादा इंपोर्टन है ओवराल शेर जीता चार्ट में देखते हैं एक मिनिट के लिए हमें ये भी सोचना चाहिए कि ये शेर और Nifty का इंडेक्स जैसे पिछले साथ सालों में चले है वैसे ही अगर अगले साथ सालों तक चले तो उनकी वेलिव कहां पहुँचेगी यही एक लाख रुपे की अगर हमने 8% इंट्रेस से फिक्स दिपोसिट की होती तो आज उसकी वेलिव हो गई होती FD के 8% के मुकाबले Nifty ने कितने परसंटेज का रिटन दिया ये शेर ने कितने परसंटेज का रिटन दिया स्टोक मार्केट में अगर रिटन ज्यादा है तो रिस्क भी ज्यादा है ये आकड़े देखकर अगर किसी को विचार आए कि मैं BANK FD तोड़कर शेर खरीद लूँ तो उसके लिए ये है अगला चार्ट जो 1-1 2020 से 31 मार्ज 2020 का है ये कंपेरिजन है 1-1 जैनवरी 2020 से आज तक की यहाँ पर शेर मजबूत रहा ये कंपेरिजन है 1-1 डिसेमबर 2020 से आज तक की यहाँ पर शेर मजबूत रहा ये कंपेरिजन है 1-1 डिसेमबर 2020 से आज तक की यहाँ पर निफ्टी मजबूत रहा थैंक यू